नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको Microsoft Excel में कैसे Interest Calculation करते हैं इसका पूरा प्रोसेस Step by Step दिखाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। तो दोस्तों देखिए, मैंने यहाँ पे ऑलरेडी एक टेबल बना के रखा है जहाँ पे मैंने लिया है प्रिंसिपल, मतलब principal value, rate of interest, year और Interest अमाउंट नाम से कॉलम मैंने बनाया है और ऊपर ये चार सेल को मैंने मार्च करके Interest Calculation ये लिखा है। ठीक है, अब मैं यहाँ पे प्रिंसिपल वैल्यू के जो सेल है यहाँ पे मैं कोई भी अमाउंट डालूंगा, जैसे कि मैंने यहाँ पे 25,000 डाला है। रेट ऑफ Interest में मैं डालूंगा 8% और यहाँ पे ईयर वैल्यू जो है यहाँ पे हम डालेंगे 2 साल। अभी हमको Interest Calculation करना है, जैसे कि 25,000 का 8% रेट ऑफ Interest से 2 साल के लिए कितना अमाउंट होगा ये अभी हम निकालेंगे। सबसे पहले हम देंगे इक्वल साइन, उसके बाद प्रिंसिपल वैल्यू को सिलेक्ट करेंगे, multiple sign, rate of Interest, multiple with year, मतलब कि principal value into rate of Interest और इंटू ईयर। एक बार एंटर करेंगे तो यहाँ पे देखिए Interest अमाउंट निकल आया है 4,000 रुपीज़। 25,000 का 8% रेट ऑफ Interest से 2 साल में आपको Interest देना होगा 4,000 रुपीज़। ये तो था सिंपल कैलकुलेशन। अभी ईयर को हम यहाँ पे चेंज करेंगे, जैसे कि 5 साल, 10 साल, 15 साल और 20 साल के लिए कितना Interest पे करना होगा 25,000 के लिए, ये अभी हम यहाँ पे निकालेंगे। दोस्तों देखिए, excel में ऑटोफिल का एक ऑप्शन रहता है, ठीक है, क्योंकि हम यहाँ पे ऑटोफिल यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे देखिए प्रिंसिपल वैल्यू और रेट ऑफ Interest का जो बॉक्स है ये सारे ब्लैंक है। तो दोस्तों यही मेन कारण है जिसके लिए हम यहाँ पे ऑटोफिल या फिर ड्रैग एंड ड्रॉप यूज़ नहीं कर सकते। तो इनको कैलकुलेट करने के लिए हम यहाँ पे डेटा टेबल प्रोसेस जो है excel में वो यूज़ करेंगे। सबसे पहले हमको यहाँ पे ईयर वैल्यू और Interest का जो वैल्यूज़ है इनको सिलेक्ट करना होगा। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे सिलेक्शन किया। फिर हम जाएंगे डेटा टैब। डेटा टैब के अंदर डेटा टूल्स नाम का एक ग्रुप है जहाँ पे आपको व्हाट इफ एनालिसिस नाम का एक ऑप्शन मिलेगा, उसमें क्लिक करना है। फिर उसके अंदर आपको मिलेगा डेटा टेबल नाम का ऑप्शन। ये डेटा टेबल ऑप्शन में जाके आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही डेटा टेबल का एक विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगा जिसमें लिखा होगा रो इनपुट सेल और नीचे लिखा होगा कॉलम इनपुट सेल। तो हम यहाँ पे जो वैल्यू निकाल रहे हैं ये वैल्यू सारे कॉलम वाइज निकाल रहे हैं। दैट इज वाई हमको यहाँ पे कॉलम इनपुट सेल जो लिखा है वो बॉक्स में जाके क्लिक करना होगा, कॉलम इनपुट सेल बॉक्स में। फिर हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे सबसे पहला जो ईयर वैल्यू, मतलब कि दो, जो मैंने यहाँ पे 2 साल जो लिखा था जिसके ऊपर हमने कैलकुलेशन ऑलरेडी किया हुआ है, उसको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। ठीक है, तो ये देखिए वो सेल का जो नाम है वो यहाँ पे दिखाएगा आपको।
बॉक्स में। जस्ट सिंपली एक बार ओके करेंगे। ओके करने के साथ ही देखिए यहाँ पे जो Interest अमाउंट है वो सारे यहाँ पे निकल आया है। ये देखिए पाँच साल का, दस साल का, पंद्रह साल का और बीस साल का। तो ये प्रोसेस यूज़ करके आप Interest Calculation कर सकते हो, ठीक है। अब इसको हम सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करके थोड़ा बॉर्डर अप्लाई कर देंगे इसमें। इसके लिए हम जाएंगे होम टैब में। होम टैब में फॉन्ट ग्रुप के अंदर यहाँ पे देखिए बॉर्डर्स ऑप्शन है, बॉर्डर्स बटन, यहाँ से ऑल बॉर्डर को सिलेक्ट करेंगे तो ये देखिए बॉर्डर यहाँ पे अप्लाई हो गया है। तो ये था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप excel में Interest Calculation कर सकते हो डेटा टेबल को यूज़ करके। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.